इसको हम लोग समझाएंगे, तो D orbital सामालित है, हमें S orbitals को सीखा, S orbital हमारा क्या होता है, सर्कुलर सेप का होता है, स्फेरिकल जिसको बोलते हैं, तो जिसमें X, Y, Z orientation तीनों क्या होते हैं, एक दम बराबा दूरी पर अप्यूलियाशिक होते हैं, और जो P orbital होता है, वो क्या होता होता है, डमरो की आकरिति का होता है, और जो D होगा हमारा वो डबल डमर शेप का होता है, D orbital डबल डमर शेप का होता है, और F orbital ट्रिपल डमर स्ट्रक्टर होता है, mostly books में इसको complex structure होता है, तो समंत F orbital न डीजल लोग को देखने हैं को नहीं मिलता है, एक प्रिबेसी सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें